अब आपको भले ही से चाहे न्यूज़ देखनी हो या अपनी फैमिली के साथ में कोई मूवी एंजॉय करनी हो, कोई भी ओटीटी प्लेटफॉर्म आपको देखना हो या गेमिंग भले ही क्यों ना करनी हो, 65 इंच की टीवी पे इन सभी चीज़ों को करने का मजा ही कुछ और होता है। क्योंकि 65 inch tv में सिर्फ आपको बड़ी स्क्रीन नहीं मिलती, आपको पिक्चर क्वालिटी मिलती है, उसमें जो डिस्प्ले होती है, जो उसकी स्क्रीन होती है, उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी मिलती है जो आपकी ओवरऑल वॉचिंग एक्सपीरियंस को एनहेंस करता है। अब मार्केट में बहुत सारे ऑप्शंस आपको वैसे तो मिल जाते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर बात करी है इंडिया में आने वाले पांच सबसे बेहतरीन 4K TV 65 इंच की रेंज में। अब यहाँ पर कुछ कंपनीज क्या होती है, इन टीवीज की जो स्क्रीन होती है, जो विजुअल्स होते हैं, उस पर ज्यादा ध्यान ना देते हुए उनके फीचर्स पे ज्यादा ध्यान देती है, उनको लेके ज्यादातर मार्केटिंग होती है। और यहीं पर हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, फीचर देके टीवी खरीद लेते हैं, जबकि मेन क्या है भाई, 65 इंच का टीवी ले रहे हैं, इतना बड़ा टीवी ले रहे हैं, मेन तो हमें देखना ही है ना उसको, जो कंटेंट उस पर चलेगा उसको कंज्यूम ही क्यों करना है ना। अब ब्राइटनेस होती है, कलर कॉन्ट्रास्ट होता है, उन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए टीवी खरीदना चाहिए। बेफिक्र रहिए, वही टीवी हमने अपनी लिस्ट में दिए हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Prashant Chaudhary, welcome to the product Bazaar. और अगर नए हो, पहली बार इस चैनल को देख रहे हो, तो अपने इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो। अब मैं आपको जल्दी से कुछ पॉइंट्स बता देता हूं जो हमने यहाँ पे ध्यान में रखे हैं और आप लोगों को भी ध्यान में रखना चाहिए टीवी कंसिडर करने से पहले। सबसे पहले तो डिस्प्ले क्वालिटी है भाई, डिस्प्ले क्वालिटी बहुत बेहतरीन होनी चाहिए। उस चीज में किसी भी तरीके का कॉम्प्रोमाइज हम यहाँ पर बर्दाश्त नहीं करेंगे। 4K TV ले रहे हैं पैंसठ इंच का, इसमें जो डिस्प्ले होती है, स्क्रीन होती है, उसके जो कलर्स है वो ओवर सेचुरेटेड ना हो, एग्जैगरेटेड ना हो एक्स्ट्रा, बिल्कुल जो प्रॉपर विजुअल्स अच्छे मिलने चाहिए वो आपको यहाँ पर मिले। इसके अलावा रिफ्रेश रेट भाई 60 हर्ट्ज का तो होना ही होना चाहिए, गेमिंग भी सपोर्ट करना चाहिए। 60 हर्ट्ज से जितना ज़्यादा मिल जाए उतना ज़्यादा बेटर होता है। हर तरीके की कनेक्टिविटी आपको मिलनी चाहिए। और एक और चीज़ होती है main sound output, sound output उसका अच्छा होना चाहिए। ये नहीं कि आपने एक टीवी ले लिया साठ सत्तर अस्सी हज़ार रुपये का या एक लाख रुपए का, उसके बाद में आप साउंड बार में अलग से पैसे लगाओ, तो साउंड आउटपुट अपने हिसाब से देख के लेना चाहिए। आजकल काफ़ी अच्छी अच्छी साउंड जो है इनबिल्ट आपको टीवीज में मिलने लग गई है। इसके अलावा बिल्ड क्वालिटी और आफ्टर सेल सर्विस भी आप लोगों को ध्यान में रखनी चाहिए कि बढ़िया होनी ही होनी चाहिए। रही बात फीचर्स की, तो भाई स्मार्ट फीचर्स सभी टीवीज में आ जाते हैं, कोई भी तरीके की आपको दिक्कत किसी भी टीवी में नहीं आती है। बस ये मार्केटिंग के तौर तरीके होते हैं कि किसी फीचर्स को बड़ा चढ़ा के आप लोगों को दिखा दिया गया, आपको पसंद आ गया, टीवी ले लिया, और टीवी में जो मेन होता है देखना, जो पिक्चर क्वालिटी होती है, उसका मिला आपको नाश, कोई मतलब नहीं आया। तो ये चीज़ होती है, इन चीज़ से बच के रहें। यहाँ पर हम आपसे जल्दी से शेयर करते हैं इंडिया में आने वाले पांच सबसे बेहतरीन टीवी। तो सबसे पहला टीवी भाई यहाँ पर आता है रेडमी का 65 inch 4K ultra HD Android TV, 65 inch है, बहुत बेहतरीन टीवी है दोस्तों ये। One of the top selling product जो है फिलहाल के टाइम पे चल रहा है और इसके फीडबैक रिव्यूज भी काफी अच्छे हैं। इस टीवी में आपको 4K ultra HD resolution मिलते हैं 3840 बाई 2160 के, 178 डिग्री का जो है आपको वाइड व्यूइंग एंगल मिलता है। इन टीवीज को आपको कभी भी वॉच करना है, बिंज वॉचिंग वगैरह करनी है, तो एटलीस्ट आपको 5 से 6 फीट की दूरी इन टीवी से बनानी ही बनानी है।
बात करें डिज़ाइन की तो टीवी का डिज़ाइन काफ़ी इंप्रेसिव है, काफ़ी बढ़िया दिया गया है। Quad core A fifty five flagship processor इस टीवी में आपको मिलता है, जिससे काफ़ी अच्छे तरीके से, काफ़ी स्मूथली जो है ये टीवी आपका रन करता है। दो जीबी की रैम के साथ में सोलह जीबी की आपको इन टीवी में स्टोरेज मिल जाती है। रही बात रिफ्रेश रेट की तो सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, बट आप इनमें गेमिंग भी कर सकते हो। कनेक्टिविटी भी दोस्तों इस टीवी में आपको हर एक तरीके की मिल जाएगी। इसके अलावा एंड्रॉइड टेन प्लेटफॉर्म पे टीवी बेस्ड है। बात करें साउंड आउटपुट की तो भाई थर्टी वोट का साउंड आउटपुट मिलता है आपको विद डोल्बी ऑडियो, तो मतलब साउंड आउटपुट काफी बेहतरीन होने वाली है इस टीवी की। काफी सारे स्मार्ट फीचर्स भी आते हैं, जैसे कि पेरेंटल लॉक मिल गया इसमें आपको, किड्स लॉक मिल गया, स्मार्ट क्यूरेशन मिल जाएगी, यूनिवर्सल सर्च का ऑप्शन मिल जाएगा, किसी भी एप्लीकेशन को आप रन कर सकते हो एंड्रॉइड टीवी, किसी भी तरीके से आप इसको चला सकते हो, काफी बढ़िया तरीके से चलेगा। जो इसकी डिस्प्ले आपको मिलने वाली है उसमें जो आपको कलर्स मिलेंगे वो भी काफी बेहतरीन मिलने वाले हैं। रेडमी की तरफ से ये टीवी आता है, एक साल की आपको इस टीवी पे वारंटी मिलती है। प्राइस जो है इसके फ्लक्चुएट करते रहते हैं, बट फिलहाल 60 62 के आसपास जो है ये टीवी चलता है और काफी बढ़िया ऑप्शन होने वाला है। 65 इंच में 4K TV अगर आपको चाहिए, बिल्कुल अल्ट्रा एचडी अगर आप लोगों को कंटेंट कंज्यूम करना है तो सबसे बेहतरीन चॉइस हो सकती है अंडर दिस प्राइस रेंज. और ये टीवी 43 इंच में, 50 इंच में और 55 इंच में भी आता है 4K में। तो इन सभी टीवीज के लिंक्स जो है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप डायरेक्टली वहां से जाके प्राइस को चेकआउट कर सकते हैं। अब बात करते हैं दूसरे नंबर पर भाई, और दूसरे नंबर पर यहाँ पर आता है वन प्लस का 65 inch U series 4K ultra HD Android TV. बहुत ही बेहतरीन टीवी है दोस्तों, बहुत ही प्यारा प्रोडक्ट है वन प्लस की तरफ से आने वाला, और हर तरीके के कंटेंट को, प्लेटफॉर्म को ये सपोर्ट करेगा, जैसे कि एंड्रॉइड टीवी है, 65 इंच आपको ये मिलता है, ultra HD content 3840 by 2160 के रेजोल्यूशंस में जो है ये सपोर्ट करेगा। इसके अलावा इस टीवी में आपको दो जीबी रैम मिलती है और सोलह जीबी की स्टोरेज मिलती है, सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट ही मिलता है आपको इस टीवी में भी। ये वन प्लस का टीवी अपने खुद के ऑक्सीजन प्ले 2.0 पे बेस्ड है, तो काफी स्मूथली रन करता है। एंड्रॉइड 10 पे बेसिकली ये बेस्ड है एंड इसमें भी आपको सारी कनेक्टिविटी मिल जाती है। तीन एच डी एम आई पोर्ट इसमें आपको मिल जाते हैं, इसके अलावा ब्लू रे प्लेयर्स भी मिल जाते हैं, गेमिंग कंसोल और दो यूएसबी पोर्ट्स भी आपको मिल जाते हैं। इस टीवी में आपको 30 वोट का डोल्बी साउंड सिस्टम मिलता है, which is co tune by Dynaudio, जो कि काफी बेहतरीन क्रिस्प क्लियर आपको जो है वॉइस प्रोवाइड कराता है। एक साल की वारंटी पे ही आपको ये टीवी मिलता है। काफी सारे इसमें स्मार्ट फीचर भी है, जैसे वॉइस कंट्रोल हो गया, आप हैंड्स फ्री से वॉइस कंट्रोल कर सकते हो, बोल के कुछ भी जो इस टीवी में करा सकते हो। गूगल असिस्टेंट आपको मिल जाएगा, वन प्लस कनेक्ट 2.0 का सपोर्ट मिल जाएगा, data saver plus, kids mode and gaming mode जैसे बहुत सारे फीचर्स आपको इस टीवी में मिल जाएंगे। वही सेम एक साल की वारंटी के साथ में आपको ये टीवी मिलता है, जो उसका प्राइस है लगभग 66, 67, 68,000 के आसपास रहता है। डे टू डे फ्लक्चुएट थोड़ा बहुत करता रहता है, बट बहुत ही बेहतरीन टीवी दोस्तों ये होने वाला है। ये टीवी भी आपको जो है 55 इंच 50 इंच की कैटेगरी में मिल जाएगा, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब बढ़ते हैं भाई तीसरे प्रोडक्ट की तरफ, और भाई तीसरा है ये TCL का 65 inch 4K ultra HD Android TV. बहुत ही बेहतरीन टीवी है, बेजल लाइट डिजाइन आपको इस टीवी में मिलता है। 3860 बाई 2140 का जो है रेजोल्यूशन ये टीवी सपोर्ट करता है। दो जीबी ही इसमें आपको रैम मिलती है और सोलह जीबी की स्टोरेज के साथ में आपको ये टीवी मिलता है। 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है और क्वाड कोर फ्लैगशिप प्रोसेसर होने की वजह से काफी स्मूथली लाइटनिंग स्पीड पे ये टीवी आपका काम करता है। काफी बढ़िया डिस्प्ले आपको मिलेगी, कलर सेचुरेशंस होगा, जो ब्राइटनेस होगी वो प्रॉपरली स्कैटर्ड है, डिस्प्ले में आपको डिस्ट्रीब्यूटेड मिलेगी। तो जो विजुअल्स होंगे आपके वो बहुत बेहतरीन, बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पर इस टीवी में आपको मिलने वाले हैं। इसमें भी आपको 30 वोट का साउंड आउटपुट मिलता है विद डॉल्बी एटमॉस। एंड्रॉइड 9 पाई पे बेस्ड है भाई ये टीवी। और रही बात कनेक्टिविटी की, तो उसमें भी आपको तीन एचडीएमआई पोर्ट मिल जाते हैं सेट टॉप बॉक्स, लैपटॉप वगैरह कनेक्ट करने के लिए। दो यूएसबी पोर्ट मिल जाते हैं for connecting hard drives and other USB devices. तो कनेक्टिविटी के भी ढेरों सारे ऑप्शंस आपको इसमें मिल जाते हैं। एक साल की वारंटी के साथ में आपको ये टीवी मिलता है और काफी सारे स्मार्ट फीचर्स भी आपको इसमें मिल जाते हैं, जैसे सभी ब्रांड्स में मिलता है, जैसे कि हैंड्स फ्री वॉइस कंट्रोल मिल जाएगा, four K H D R ten content को ये टीवी जो है सपोर्ट करते हैं। A I Google assistant and screen cast feature आपको मिल जाता है, जिससे कि आप अपने फोन का जो भी कंटेंट आप प्ले कर रहे हो आप उसको same as it is TV पे भी प्ले कर पाए। तो ये एक बहुत बेहतरीन चीज हो जाती है TCL की तरफ से आने वाले इस टीवी। बात करें प्राइस की तो अराउंड अराउंड एटी थाउजेंड रुपीज का ये टीवी आता है। 50 इंच 55 इंच की कैटेगरी में भी आपको मिल जाएगा और बहुत बढ़िया ऑप्शन हो जाता है TCL का ये वाला टीवी आप लोगों के लिए। अब बढ़ते हैं फोर्थ ऑप्शन पे जिसे आप कंसिडर कर सकते हो। और भाई फोर्थ ऑप्शन पे यहाँ पर आता है Hisense का टीवी। Hisense का 65 inch 4K ultra HD support करता है, एंड्रॉइड टीवी आपको मिल जाता है। बहुत प्यारी जो है इसमें आपको डिस्प्ले मिलती है, 65 इंच की डिस्प्ले आपको जो मिलेगी उसमें जो विजुअल्स होंगे वो काफी प्यारे आपको मिलने वाले हैं। इस टीवी में आपको बेजललेस डिजाइन मिलता है विद 700 निट्स ब्राइटनेस, 700 निट्स ब्राइटनेस मिलती है, मतलब काफी ब्राइटर स्क्रीन आपको इस टीवी की मिल जाती है। तो एक काफी अच्छा ऑप्शन हो जाता है दोस्तों एक 65 इंच में ये टीवी कंसिडर करना। इसके अलावा इसमें आपको quad core high view engine processor मिल जाता है जो कि काफी हेल्प करता है टीवी को अल्ट्रा फास्ट स्पीड पर रन करने में, काफी अच्छी परफॉर्मेंस आपको मिलती है। वही सेम 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट इस टीवी में भी आपको मिलता है। दो जीबी की रैम के साथ में सिक्सटीन जीबी की स्टोरेज आपको इस टीवी में मिल जाती है। एंड्रॉइड 10 को ये टीवी बेसिकली सपोर्ट करता है। 24 वोट की इसमें आपको जो है साउंड आउटपुट मिलेगा, पहले की तरह 30 वोट का नहीं मिलेगा, बट डॉल्बी एटमॉस के साथ में मिलेगा, मतलब साउंड क्वालिटी काफी अच्छी यहाँ पर आप लोगों की हो जाएगी। कनेक्टिविटी की बात करें तो भाई तीन एचडीएमआई पोर्ट आपको इसमें मिल जाएंगे, दो यूएसबी पोर्ट मिल जाएंगे, ब्लूटूथ, 5G, वाईफाई कनेक्टेड, सारी कनेक्टिविटी की मतलब बेसिकली आपको इसमें कनेक्टिविटी के सारे फीचर्स मिल जाते हैं। बात करें स्मार्ट फीचर्स की तो ढेरों सारे स्मार्ट फीचर्स भी इस टीवी में आपको दोस्तों मिल जाते हैं। जैसे हर तरीके के प्लेटफॉर्म को, एप्लीकेशन को तो ये टीवी सपोर्ट करता ही है, साथ साथ में एच डी आर टेन और H D R ten plus content को भी सपोर्ट करता है वाइड कलर गैमेट के साथ में। तो ये बहुत बेहतरीन चीज़ है। अगर आपको अल्ट्रा एच डी में एच डी आर टेन प्लस में अगर आपको कंटेंट कंज्यूम करना है तो ये टीवी आप लोगों के लिए बहुत बेहतरीन ऑप्शन हो सकता है। एक साल की वारंटी के साथ में ये टीवी आपको मिलता है एंड लगभग लगभग नाइन्टी थाउजेंड रुपीज के आसपास ये टीवी मिलता है 4K में। इसके अलावा 50 इंच में भी जो है आपको ये 4K में ऑप्शन में अवेलेबल हो जाता है। अब बढ़ते हैं दोस्तों फिफ्थ और सबसे लास्ट नंबर के प्रोडक्ट की तरफ, और सबसे बेहतरीन प्रोडक्ट की तरफ दोस्तों। ये है सोनी ब्रावियो का भाई 65 inch 4K ultra HD Android TV। बहुत ही स्लिम, बहुत ही प्यारा टीवी है दोस्तों, दिखने में बहुत ही प्यारा है। सोनी का टीवी है तो सोनी ब्रांड बेसिकली पहले से ही बहुत ज़्यादा फेमस है एंड बहुत ज़्यादा अच्छे प्रोडक्ट्स बनाती है। बात करें इस टीवी के डिस्प्ले की, स्क्रीन की, तो वो आपको बहुत ही प्यारी मिलेगी। उसमें कलर करेक्शंस, उसमें जो डिस्ट्रीब्यूशंस ऑफ कलर्स हैं, उसकी जो ब्राइटनेस है, कलर सैचुरेशंस है, वो काफ़ी बेहतरीन तरीके से आपको जो है सोनी एक ही तरीके से, मतलब बेसिकली मैं आप लोगों को बताऊं तो सोनी ब्राविया जो ये सीरीज है, इस सीरीज के हर एक टीवी काफ़ी बेहतरीन होते हैं। थोड़े से आपको कॉस्टली ये ज़रूर मिलेंगे, लेकिन अगर आप एक बहुत ही प्रीमियम विजुअल एक्सपीरियंस चाहते हैं अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए, तो इस टीवी को आप डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हो। हालांकि रैम भी आपको वही सेम दो जीबी मिलेगी, सोलह जीबी की आपको इसमें स्टोरेज मिल जाएगी। इसके अलावा सिक्सटी हर्ट्ज का ही जो है आपको इस टीवी में भी रिफ्रेश रेट मिलता है। इस टीवी में आपको X one four K H D R processor मिल जाएगा, जो काफ़ी प्यारे तरीके से टीवी को रन करने में हेल्प करता है। इसी रीजन की वजह से काफ़ी प्यारी जो है आपको इस टीवी में पिक्चर क्वालिटी देखने को मिलती है। इस टीवी में आपको चार H D M I port मिलेंगे, बाकी में तीन मिलते थे, इसमें चार H D M I port मिलेंगे और दो यू एस बी पोर्ट भी मिल जाते हैं। मतलब कनेक्टिविटी के सारे फीचर्स इसमें आपको मिल जाएंगे। एंड एक्स बैलेंस स्पीकर्स आपको मिल जाते हैं। ट्वेंटी वोट साउंड आउटपुट आपने सुना होगा पहले थर्टी वोट, तो उससे थोड़ा सा यहाँ पर कहीं ना कहीं कम जरूर हो जाता है। काफी सारे स्मार्ट फीचर भी मिल जाएंगे, जैसे वॉइस सर्च, गूगल प्ले आप चला सकते हो, क्रोमकास्ट, नेटफ्लिक्स वगैरह और गूगल असिस्टेंट वगैरह, ये सारे फीचर्स आप इस टीवी से यूज कर सकते हो। एक साल की वारंटी के साथ में आपको ये टीवी मिल जाता है और आज की डेट में इसका प्राइस लगभग एक लाख रुपए है भाई। हालांकि ये टीवी आपको 55 इंच की कैटेगरी में भी मिल जाएगा, 55 इंच के साइज में मिल जाएगा। तो ये बेसिकली इंडिया में आने वाले पांच ऐसे टीवी है भाई जिनको आप डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हो अपने घर के लिए। रेंज इनकी थोड़ी थोड़ी जो है हमने आपको बता दी कि एक लाख रुपए तक है, साठ हजार रुपए से लेके, तो आप अपनी रेंज के हिसाब से, बजट के हिसाब से इनमें से किसी टीवी को भी ले सकते हैं। ये वे वाले टीवी है जिनमें आपको आफ्टर सेल सर्विस से रिगार्डिंग कोई दिक्कत नहीं होगी, एक आपको ट्रस्ट मिलेगा, अच्छी ब्रांड मिलेगी एंड आपका जो विजुअल एक्सपीरियंस होगा, जो वो टीवी को देखने का एक्सपीरियंस होगा, वो काफ़ी बेहतर होगा। इन सभी टीवी के लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में है। अगर हमारे दिए गए लिंक से आप परचेज करते हो तो उससे हमें थोड़ी सी कमीशन मिल जाती है, आपके प्राइस को बिल्कुल भी इफेक्ट करे बिना, आपका प्राइस एज इट इज रहता है, थोड़ी सी कमीशन हमें मिल जाती है जो कि बहुत ज़्यादा हेल्प करती है इस तरीके की वीडियोस आप लोगों के सामने लेके आने के लिए। आई होप दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी। अच्छी लगी हो तो अपनी इस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दो, क्योंकि इस तरह की वीडियोस हम लोग आप लोगों के लिए लेके आते रहते हैं। तो मिलते हैं गाइस इस तरीके की video. Thanks for watching, Prashant Chaudhary.